यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे सामने ऑल tools है, यहाँ पर आप देख सकते हो। ये जो भी tools है फ्रेंड्स, ये tools आप लोगों का Ac fridge दोनों चीज़ में आप लोगों का इस्तेमाल हो सकता है। ये सारे tools के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, इस tools को किस तरह से आपको इस्तेमाल करना है। ये tools का इस्तेमाल ऐसा होता है कि जैसे आपको fridge का गैस चार्जिंग करना होता है, उस ये tools आपका उसमें काम आएगा। अगर आप Ac का गैस चार्जिंग करना चाहते हो तो उसमें आपका पूरा काम आएगा। Ac का इंस्टॉलेशन करना चाहते हो तो Ac का इंस्टॉलेशन का ये पूरा tools है। पूरा डिटेल इस video में आप लोगों को बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप करके, तो video पर बने रहेगा, काफ़ी नॉलेजेबल video है। चलिए टाइम वेस्ट ना करते video को शुरू करते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हो, यहाँ पर ऑल tools यहाँ पर रखा हुआ सारा टूल, जिससे आप अगर Refrigerator का टेस्टिंग करना चाह रहे हो तो इजीली वो टेस्ट हो जाएगा fridge का आपका टेस्टिंग। अगर आप उसे गैस चार्जिंग करना चाह रहे हो तो गैस चार्जिंग आपका इजीली हो जाएगा। अगर आप Ac का गैस चार्जिंग करना चाह रहे हो तो वो भी आपका इजीली हो जाएगा, वेल्डिंग वगैरह टोटल चीज़, क्योंकि यहाँ पर सारा tools रखा हुआ है। सारे tools के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। Ac का गैस चार्जिंग से लेकर Ac का इंस्टॉलेशन तक का पूरा tools यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। चलिए वन बाय वन करके मैं आप लोगों को बता देता हूँ कौन सा tools का क्या इस्तेमाल होता है। यहाँ पर सबसे पहले हमारा था एम्पियर मीटर। ये एम्पियर मीटर का काम क्या होता है वो आप ध्यान से समझ लीजिए। ये एम्पियर मीटर का काम ये है कि जहाँ पर भी आप Refrigerator को टेस्टिंग करना चाह रहे हैं वहाँ पर एम्पियर चेक करना है या फिर वोल्ट चेक करना है तो आपका इजीली इससे आपका हो जाएगा। ये आपका Ac में भी काम आता है। Ac का एम्पियर चेक करना चाह रहे हो या फिर उसका वोल्ट चेक करने चाह रहे हो तो इजीली वो आपका चेकिंग इससे हो जाएगा, ठीक है। कॉन्टिन्यूटी का भी सिस्टम या बजर वगैरह का भी सिस्टम इसमें दिया हुआ रहता है। तो नॉर्मली आप समझ गए कि एम्पियर मीटर का क्या यूज़ होता है। नेक्स्ट हम चलते हैं कि यहाँ पर हमें क्या मिलता है। ये हमारा स्क्रू ड्राइवर है। स्क्रू ड्राइवर नॉर्मली आपको स्क्रू वगैरह खोलने में ये काम आता है। यहाँ पर हमारा प्लास है, जो कि प्लास भी आपको पता ही है कि बहुत से वायर वगैरह को मतलब कटिंग वगैरह करने में हमारा यूज़ होता है। उसके बाद यहाँ पर नोच प्लास है, जो कि अगर आपके मान के चलिए आप इसको इंस्टॉलेशन करना जा रहे हो Ac का इंस्टॉलेशन, तो फ्लेयरिंग बनाने समय इसका आपको इस्तेमाल करना पड़ता है। बाकी कटिंग वगैरह में तो इस्तेमाल इसका होता ही है, ठीक है। नेक्स्ट हम चलेंगे फ्रेंड, नेक्स्ट हमें क्या मिलता है यहाँ पर देख सकते हो, ये हमारे पास है टी रिंच, जो कि टी रिंच आपको पता ही होगा इस जगह पे आपका गोटी लगता है, जो कि नॉर्मली कोई सा भी गोटी आप इस्तेमाल कर सकते हो, आठ नंबर, दस नंबर, छः नंबर, तो अपने अकॉर्डिंग आप इसको मतलब कि लगा सकते हो जहाँ पर आपको उस टाइप का नट खुलना हो तो उसमें आपका ये टी रिंच काम आता है। नेक्स्ट हम चलेंगे, यहाँ पर हमारे इस पर हमने बहुत सारा बीट आप देख सकते हो, काफ़ी सारा बीट है। तो सभी बीट का अलग अलग इस्तेमाल होता है। देखिए छोटा वाला बीट अब यहाँ पर देख सकते हो, ये छोटा वाला बीट का काम क्या है कि जब भी आप Ac इंस्टॉलेशन करने जा रहे हो सबसे पहले जो वहाँ पर प्लेट लगता है वो प्लेट का इसी से इस्तेमाल किया जाता है। बाकी घरों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि आप लोगों को घड़ी वगैरह हैंग करने के लिए और भी नॉर्मल चीज़ का हैंग करने के लिए ये आपका बीट लगता है। उसके बाद हमारे सामने और जो ये बीट है, यहाँ पर एक और हमारा इस्तेमाल होता है बीट, ये बारह नंबर बीट आप देख सकते हो। ये बारह नंबर जो बीट है फ्रेंड्स, ये बारह नंबर बीट हम लोगों का इस्तेमाल उस जगह पे होता है जहाँ पर हम लोगों का Ac का जो स्टैंड लगता है, ऑटोनेट जिस पे हैंग होता है, वो एंगल लगाने में ये हमारा बारह नंबर बीट इस्तेमाल होता है। बाकी यहाँ पर सोलह नंबर बीट है आप देख सकते हो, और हमारा दस नंबर बीट है और आठ नंबर बीट। तो ये सब ज़्यादातर गीजर इंस्टॉलेशन में यूज़ होता है, तो आप भी अपने अकॉर्डिंग इसको इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है।
नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने ये स्लाई रिंच है, दो स्लाई रिंच। ये दो स्लाई रिंच ज़्यादातर हमें यूज़ जो होता है ये हमारे एसी इंस्टॉलेशन में यूज़ होता है। बाकी हम लोग का नट वगैरह खोलने में भी इस्तेमाल हो जाता है, क्योंकि अगर आप वॉशिंग मशीन का काम करते हो तो वॉशिंग मशीन नट वगैरह अगर रहता है तो आप टी रिंच से भी इस्तेमाल कर सकते हो, स्लाई रिंच का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बाकी fridge वगैरह में भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। fridge वगैरह में अगर नट वगैरह पीछे तरफ रहे तो आप उसका स्लाई रिंच से इस्तेमाल ईजिली कर सकते हो। तो नॉर्मली आपको स्लाई रिंच का जरूरत पड़ेगा अगर आप एसी का काम करते हो तो। नेक्स्ट हमें चलते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट हमें क्या देखने को मिलता है, नेक्स्ट हमें देखने को मिलता है ये आप देख सकते हो ये पाइप है। ये पाइप नॉर्मली आप लोगों को पता होना चाहिए, बहुत काम वाला पाइप रहता है। अगर आप गैस चार्जिंग करने जा रहे हो fridge का, तो fridge के गैस चार्जिंग में आपको ये दो पाइप का ज़रूरत पड़ेगा ही पड़ेगा, आप लोगों को पता होना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप एसी का गैस चार्जिंग करना चाह रहे हो तो ये गैस चार्जिंग में भी आप लोगों का ये दो पाइप आपको ज़रूरत पड़ेगा। एक और बात बताना चाहूँगा आप लोग गैस चार्जिंग से रिलेटेड, अगर आप बत्तीस नंबर का गैस चार्जिंग करने जा रहे हो या फिर आप आठ चार सौ दस गैस चार्जिंग करने जा रहे हो तो इस जगह पे आप लोगों को एक बल्ब लगाना होगा, जो कि अलग से ये बल्ब आता है आर चार सौ दस का और आर बत्तीस का, या फिर आप अलग से पाइप भी ले सकते हो आर चार सौ दस का, तो वो इजीली नॉर्मली आपको मार्केट में मिल जाएगा, ठीक है। ये नॉर्मली बाईस नंबर का है और आपका fridge अगर गैस चार्जिंग करने जा रहे हो तो इजीली आपका ये पाइप से काम हो जाएगा। उसके बाद हमें मिलता है ये देख सकते हो ये घड़ी है, देख सकते हो टाइम देखने वाला घड़ी नहीं है, काम करने वाला घड़ी है। जैसे कि आपका fridge का गैस चार्जिंग कर रहे हो या फिर एसी का गैस चार्जिंग कर रहे हो, एसी में कोई भी गैस चार्जिंग कर रहे हो, बत्तीस नंबर, चार सौ दस नंबर, बाईस नंबर, ऑल गैस चार्जिंग कर रहे हो तो इस घड़ी का आपको इस्तेमाल करना पड़ता है। नॉर्मली हमारे इजीली हो सकता है, ठीक है। ये जो आप सीधा वाला पॉइंट देख रहे हैं, यहाँ से घड़ी जो निकलता है ये आपका डायरेक्ट एसी का जो ऑर्डोनेटर रहेगा या फिर आपका fridge का जो बल्ब रहेगा उसमें जाएगा। और यहाँ से देख रहे हो एक जो गैस आप डालते हो ये पाइप आपका उससे अटैच होगा, मतलब गैस सिलेंडर से ये जगह से, ठीक है। तो ये आप समझ गए नॉर्मली इसका क्या यूज़ होता है। नेक्स्ट हम लोग चलेंगे तो नेक्स्ट हमें यहाँ मिलता है फाइल, ठीक है। ये फाइल का भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। जैसे आप वेल्डिंग वगैरह करते हो तो वेल्डिंग वगैरह करने से पहले आप इससे अगर साफ़ कर दोगे फाइल से तो आपका वेल्डिंग बहुत अच्छा तरीके से होगा, मतलब उसमें ज़रा से भी मतलब प्रॉब्लम नहीं होगा, इसलिए आपका उसमें आपका वेल्डिंग हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप लोगों को फ्लेयरिंग बनाने में भी ये आपका फाइल काम आता है, तो इसलिए आप उसको यूज़ कर सकते हो और इसको भी आप परचेस कर लोगे अगर आप ये tools ले रहे हो तो, ठीक है। फाइल का भी ज़रूरत बहुत ज़्यादा होता है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नॉर्मली आप समझ गए फाइल का क्या इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट हमें मिलता है यहाँ पर देख सकते हो ये नोजल, ठीक है। ये नोजल का भी हम लोग का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। जैसे कि मैं आप लोग को बता दूं, अगर आप fridge से गैस चार्जिंग कर रहे हो या फिर एसी का गैस चार्जिंग कर रहे हो तो fridge से गैस चार्जिंग में वेल्डिंग वगैरह जो भी होता है ये नोजल के ही इस्तेमाल से होता है, क्योंकि नोजल में हम लोग का वेल्डिंग हो पाएगा, ठीक है। अगर एसी का भी गैस काम करने जा रहे हो, fridge से मतलब कि उसका कंप्रेसर वगैरह लगा रहे हो या फिर किसी जगह से लीक हो गया है तो उसमें वेल्डिंग करने में आपका नोजल का इस्तेमाल होता है, जो आपका इससे अटैच होता है, आप देख सकते हो। यहाँ पर ये एलपीजी है, पुराना एलपीजी, तो देख सकते हो ये एलपीजी जो रहता है इसे में ये कनेक्ट होता है इस तरह से, ठीक है। तो आपका इसी तरह से एलपीजी और नोजल कनेक्ट होता है, तो ये चीज़ आप लोगों को ज़रूरत पड़ता है अगर fridge से गैस चार्जिंग कर रहे हो या फिर एसी में आप कुछ वेल्डिंग वगैरह कर रहे हो तो, ठीक है। नॉर्मली आप समझ गए।
उसके बाद यहाँ पर हमारा जो टूल्स मिलता है आप देख सकते हो, ये टूल्स जो हमारा है ये हमारा जैसे सर्विसिंग वगैरह में यूज़ होता है। अगर आप सर्विसिंग वगैरह करते हो तो ईजिली आपका इससे ये काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो पार्ट्स है आपका एसी का जो थीम रहता है इंडोर यूनिट का, उससे आप इजीली इसे साफ़ कर सकते हो। ये बहुत बेहतर होता है, इससे आपका इजीली काम हो जाएगा। नेक्स्ट हम चलेंगे, यहाँ पर नॉर्मली हमारे पास टेस्टर है, टेस्टर भी आप लोगों को ज़रूरी होता है। तो उसके बाद हमें मिलता है ये ड्रिल मशीन। ड्रिल मशीन का इस्तेमाल तो आप समझ ही गए होंगे। अगर आपका इंडोर यूनिट लगाना है एसी का तो उसमें आपका काम आएगा, अगर आप आउटडोर यूनिट लगाना चाह रहे हो तो उसमें आपका ये ड्रिल मशीन बहुत ज़्यादा ही काम आता है, ये हैमर ड्रिल मशीन, ठीक है। और आप गीजर वगैरह इंस्टॉलेशन भी इजीली इससे कर सकते हो, कोई तरह का इसमें प्रॉब्लम नहीं होता है, बस आपका बीट पूरी तरह का बीट होना चाहिए आपके पास। नेक्स्ट हमें चलते हैं तो यहाँ पर हैमर मिलता है जो कि हथौड़ा। ये हथौड़ा भी आपको पता ही होगा फास्टनर वगैरह लगाने में यूज़ होता है, तो आपको ये चीज़ भी रखना बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होता है। एलपीजी के बारे में मैंने बताया दिया आपको, एलपीजी आपका नोजल से कनेक्ट होता है जो कि आपका वेल्डिंग वगैरह में यूज़ होता है। नेक्स्ट हम चलेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हो, यहाँ पर हमारे पास है ये पाइप कटर। ये पाइप कटर, ट्यूब कटर भी बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी होता है अगर आप Ac fridge का काम करते हो तो, क्योंकि ये पाइप कटिंग करने में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अगर आपको मान लीजिए आपको जहाँ पर आपका पाइप वहाँ पर बहुत ज़्यादा वो फुल हो गया या फिर वहाँ पर आपका कनेक्ट नहीं हो पा रहा दूसरे पाइप से, तो उससे उसको कनेक्ट कनेक्ट करने के लिए इसको कटिंग कर दीजिए। कनेक्ट करने के बाद उसमें आप ऐड हो जाएगा, ठीक है। बहुत से आपका पाइप कटिंग में इसका यूज़ होता है। तो नॉर्मली फ्रेंड्स आप समझ गए कि आपका पाइप कटर का इस्तेमाल कितना इंपॉर्टेंट होता है। अब हम लोग चलते हैं, ये आपका देख सकते हो ये आपका सूजिंग है, आप देख सकते हो कहीं भी आपको पाइप से दूसरा पाइप से कनेक्ट करवाना है तो आपका हाफ को हाफ से पाइप कनेक्ट करना चाह रहे हो या फिर आप क्वार्टर का क्वार्टर को पाइप को कनेक्ट करना चाह रहे हो तो आपका ये सूजिंग का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। आप देख सकते हो यहाँ पर ग्रिप बना हुआ है अलग अलग का, जिसमें वन फोर है, हाफ है, थ्री एट है, इस तरह से आपका फाइव एट है, इस टाइप का इसमें ग्रिप बना हुआ। तो आप जितना चाहे उतना आप सूजिंग इजली इसमें बना सकते हो। ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है हम लोगों का एसी के काम में, ठीक है। और fridge के काम में इसको यूज़ कर सकते हो। वेल्डिंग वगैरह जब आपको करते हो fridge में पाइप में, क्वार्टर पाइप में, तो उससे आप उसका मुंह को फैला सकते हो इजली। तो ये बहुत काम काम वाला चीज़ होता है, आपको इसको भी लेना चाहिए। नेक्स्ट हम चलेंगे, नेक्स्ट हमें क्या देखने को मिलता है, ये आप देख सकते हो यहाँ इंच, इसको बोलते हैं इंच टेप बोलते हैं इसे, ठीक है, जो कि आपको इजीली इसको भी यूज़ करना होता है अगर आप एसी का काम कर रहे हो तो। नेक्स्ट हम लोग चलेंगे, नेक्स्ट हमें क्या देखने को मिलता है, नेक्स्ट हमें देखने को मिलता है ये आपका प्रेशर, ठीक है। ये प्रेशर आपका फ्लेयरिंग टूल्स का, फ्लेयरिंग टूल्स में काम आता है, जो कि आप फ्लेयर अगर बनाते हो तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कोई भी आप इंस्टॉलेशन कर रहे हो एसी का, कोई भी कंपनी का बड़ा से बड़ा का, तो आपका इस चीज़ का यूज़ होता है। बहुत से एसी में क्या होता है कि आपका पहले से फ्लेयर बन के आता है, लेकिन अगर फ्लेयरिंग सही से नहीं बना हो रहा है तो आपको इसका यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। ये आपका ये हो गया प्रेशर हो गया और ये हमारा ब्लॉक हो गया, ठीक है। ब्लॉक प्रेशर का दोनों को इस्तेमाल करना पड़ता है, तभी हमारा ये फ्लेयर कंप्लीट हो पाता है, ठीक है। तो ये फ्लेयरिंग टूल्स था फ्रेंड्स, आप समझ गए। फ्लेयरिंग टूल्स में नॉर्मली आप लोगों को ब्लॉक, प्रेशर और ये पाइप कटर और आपको ये फाइल का ज़रूरत पड़ता है, ठीक है, और नोच पिलास का। तो इस तरह से आपका फ्लेयरिंग फ्लेयर बन पाता है। तो नॉर्मली मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया, क्योंकि मैंने सारा tools के बारे में आप लोगों को बता दिया जितना भी यहाँ पर tools था, Ac fridge टोटल चीज़ के बारे में। fridge में नॉर्मली आप लोगों को क्या इस्तेमाल करना पड़ता है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर आपका एम्पियर मीटर टेस्टिंग के लिए और आपका प्लास पेचकस इस टाइप का ज़रूरत पड़ता है आपका टेस्टिंग के लिए। बाकी आपको मैंने बता दिया किस तरह से आपको वेल्डिंग वगैरह भी होता है अगर आप गैस चार्जिंग करते हैं fridge का। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।